यह तस्वीर आपको याद है, पाँच दिन पहले नरेंद्र मोदी ने देश की संसद के अंदर संगोल की स्थापना की थी और बताया कि इस संगोल से राजदंड का प्रतीक जो है इसको बताया जाता है, संगोल को राजदंड का प्रतीक। लेकिन राजदंड की बात तो छोड़िए आप, मोदी जी शायद राजधर्म भी नहीं निभा पाए। और क्यों कह रहा हूँ मैं आपको कि मोदी राजधर्म नहीं निभा पाए? यह तस्वीर आपको याद है ना, अटल बिहारी वाजपेयी की तस्वीर। और अटल बिहारी वाजपेयी ने क्या कहा था याद है आपको? गोधरा के समय पर उस वक्त नरेंद्र मोदी मुख्यमंत्री थे और इनको कहा था कि एक मुख्यमंत्री के लिए मेरा संदेश है, पूरा संदेश मैं आपको आगे पढ़ करके सुनाऊँगा। मुख्यमंत्री के लिए मेरा संदेश है कि वो राजधर्म को निभाए। लेकिन जब यही नरेंद्र मोदी, यही नरेंद्र मोदी साहब जब देश के प्रधानमंत्री बन गए, अटल बिहारी साहब का देहांत हो गया, तो यहाँ पर नरेंद्र मोदी आपको नजर आ रहे हैं। और कल जो है वो देश देख रहा था कि मोदी राजधर्म का पालन करेंगे क्या, लेकिन ये शख्स जो बगल में खड़े नजर आ रहे हैं ये देश के रेल मंत्री हैं। इनको एक शब्द तक मोदी ने नहीं कहा। इस्तीफे की तो बात बहुत दूर चली गई, वो तो शायद अब कल्पनाओं में नहीं है बीजेपी के। और क्यों नहीं है, आगे राजनाथ की एक फोटो मैं आपको दिखाऊँगा। और कांग्रेस पार्टी ने इस पर जो कहा है वाकई सुनने लायक है। खैर, इस पर पहले बात करते हैं। नरेंद्र मोदी जो है वो कल गए, कल जाकर के वहाँ पर लोगों से मिले, अस्पताल में गए, सब चीजें उन्होंने की। उसके बाद में जब बाइट दी उन्होंने, तो उन्होंने तीन मिनट की जो है वो अपनी बात यहाँ पर रखी। और इसमें क्या कहते हैं, इसमें नरेंद्र मोदी कहते हैं कि जिन लोगों ने अपने जीवन खोया है ये उनके लिए बहुत दर्दनाक था। जो लोग घायल हुए हैं, सरकार उनके उत्तम स्वास्थ्य के लिए कोई कसर नहीं छोड़ेगी। यह गंभीर घटना है, हर प्रकार की जाँच करने के निर्देश दे दिए गए हैं। जो दोषी पाया जाएगा उसे सख्त से सख्त सजा दी जाएगी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। अब सवाल यह है कि एक दौर यह था जब देश के प्रधानमंत्री अपनी ही पार्टी के मुख्यमंत्री को राजधर्म सिखाने से नहीं जो है वो चूके और सीधे तौर पर राजधर्म को लिए कह दिया गया। लेकिन आज देखिए साहब, आज देखिए बगल में खड़े थे इनके रेल मंत्री और एक शब्द तक रेल मंत्री के लिए नहीं कहा कि रेल मंत्री की चूक है या नहीं है, क्या है क्या नहीं है। और जब रेल मंत्री से पूछा गया कि क्या साहब आप अपना इस्तीफा देंगे, तो रेल मंत्री साहब जो है वो कहते हैं ये सियासत करने का वक्त नहीं है। इस्तीफे के सवाल पर बोले अश्विनी वैष्णव, अश्विनी वैष्णव। अब बताइए क्या कहेंगे? अगर राजधर्म कहीं पर होता, अगर ये जो संगोल की स्थापना ये लोग कर रहे थे, इन तस्वीरों पर मैं भी आऊँगा, ये संगोल की स्थापना करके जो संदेश दे रहे थे, अगर इसका कहीं पर सच में राजदंड की बात होती तो शायद राजधर्म की भी बात होती, लेकिन राजधर्म की बात नहीं हुई। मैं आपको ये राजधर्म के बारे में उस वक्त में अटल बिहारी वाजपेयी ने क्या कहा था वो पूरा सुनाऊँगा मैं आपको पढ़ करके, और सुनना भी चाहिए। लेकिन कांग्रेस ने जो स्टैंड लिया ये वाकई काबिल तारीफ है। और कांग्रेस ने क्या स्टैंड ऐसा लिया जो मैं काबिल तारीफ कह रहा हूँ, आप सुनिए और आप बताइए मेरे को। कांग्रेस ने यहाँ पर क्या कहा सुनिए। कांग्रेस ने कल कहा, अब ये देखिए राजधर्म जो है बीजेपी निभा रही है, कांग्रेस निभा रही है, कौन निभा रहा है ये तय करिए आप। ओडिशा में हुई भयावह रेल दुर्घटना एक राष्ट्रीय त्रासदी से कम नहीं है। राष्ट्रीय त्रासदी जो है वो मल्लिकार्जुन खड़गे ने यहाँ पर इसको कहा है। मैं दिवंगत लोगों के प्रति अपनी श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। मैंने ओडिशा में कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं से एकजुट होकर के इस हादसे में लोगों की सहायता करने की बात कही है। हमारे, अब ध्यान से सुनिए, हमारे प्रधानमंत्री और रेल मंत्री से कई सवाल हैं जिसकी प्रतीक्षा की जा सकती है। हमारे कई सवाल हैं, हम लेकिन उसका इंतजार करेंगे। फिलहाल तात्कालिक जरूरत राहत और बचाव की है, यह कांग्रेस की तरफ से कहा गया है। अब बताइए राजधर्म यह है क्या कि विपक्ष के तौर पर जो है वो आप इतनी बड़ी जो है घटना हुई है, करीब 300 लोगों की मौत हो गई, आप शांति बरत करके जो है वो अपनी कह रहे हैं कि ठीक है बहुत सारे सवाल हैं लेकिन बाद में पूछेंगे, अभी हम इंतजार करेंगे, अभी राहत और बचाव का काम करने दो। तो ये जो स्टेटमेंट है इसमें दिखता है कि हाँ राजधर्म जो है विपक्ष के तौर पर कम से कम कांग्रेस का मुझे जरूर दिखाई दिया, आपको दिखाई दिया हो तो बताइए। अब कांग्रेस के दूसरे देखिए आप, कांग्रेस के जो प्रवक्ता है वो क्या कहते हैं, इन्होंने कहा कि यह पवन खेड़ा का ट्वीट मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह समय व्याकुल और शोकाकुल परिवारों के साथ खड़े होने का है। कांग्रेस पार्टी आज उड़ीसा में रेल हादसों पर होने वाली किसी भी टीवी डिबेट में भाग नहीं लेगी। कल की ट्वीट है ये, कितनी बड़ी बात जो कांग्रेस की तरफ से कही गई है। उन परिवारों के प्रति हमारी गहरी संवेदना है जिन्होंने अपने प्रियजनों को इस हादसे में खो दिया है। एक तरफ जो है वो नरेंद्र मोदी साहब एक शब्द नहीं कह पाए अपने मंत्री के लिए, और क्या कोई चूक नहीं है रेल मंत्री साहब की? क्या ये मान लिया जाए कि हाँ नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर क्लीन चिट दे दी अपने मंत्री को? और दूसरी तरफ राजधर्म की जो बात नरेंद्र मोदी से आज जो है वो बीजेपी के लोग भी कर रहे होंगे कि कम से कम नरेंद्र मोदी यहाँ से उठ करके गए हैं, तो राजधर्म की कुछ तो सीख जो उन्होंने भी कभी ली थी, जो उनको भी कभी दी थी, वो आज कुछ यहाँ पर भी दे करके आएँगे। लेकिन वो मिला क्या आपको? इन शब्दों में कहीं राजधर्म दिखाई दे रहा है क्या? इन स्टेटमेंट में कहीं राजधर्म दिखाई दे रहा है? बस दिखाई देता है तो ये राजदंड दिखाई देता है। दूसरी बात, दूसरी बात जो है ये फोटो का जिसका मैंने कहा था, ये आपको ये तस्वीर याद है जब मुस्कुराते हुए जो है राजनाथ सिंह ने कह दिया था, सच बोल दिया था राजनाथ सिंह ने। राजनाथ, राजनाथ सिंह ने कहा था कि यह यूपीए गवर्नमेंट नहीं है, इंडिया गवर्नमेंट है, और यहाँ पर इस्तीफे नहीं होते।
वो बात आज भी सच है। कोरोना हुआ, कोरोना में किसी का इस्तीफा नहीं, 700 किसानों की शहादत कहिए उसमें किसी का इस्तीफा नहीं, पुलवामा के लिए किसी का इस्तीफा नहीं, किसके लिए इस्तीफा हुआ है? मोरबी के लिए किसी का इस्तीफा नहीं। जिम्मेदारियाँ तय नहीं करनी चाहिए क्या? क्या लोकतंत्र ऐसे चलता है क्या कि आप एकदम से अड़िग होकर के बैठ जाओ कि साहब हम बैठ गए खूंटा गाड़ करके, करिए जिसको जो करना है। अब देखिए यहाँ पर मोदी जो है वो कल उनसे जो है लोग उम्मीद तो कर रहे थे कि वो राजधर्म की बात करेंगे, लेकिन मोदी साहब जो है वो पोज देने में व्यस्त थे। यहाँ पर जो है वो हाथ लगा करके ऐसे इस तरह से जो है, मोदी को क्या पता नहीं होगा कैमरे की फोटो उधर से आ रही है। सोचिए जरा, इतने मोदी जी की तो आँखें ना जो है वो चारों तरफ होती हैं। और इन तस्वीरों को जरा आप देख लीजिए, इन तस्वीरों को अगले दो तीन रोज तक हो सकता है कि मैं आपको जरूर दिखाऊं। ये तस्वीरें भुलाई नहीं भूलेंगी। ट्रैक्टर के अंदर, टेंपो के अंदर लोगों को ठूस ठूस करके भरा गया और बस प्रधानमंत्री ने कह दिया सख्त से सख्त सजा मिलेगी, लेकिन किसको मिलेगी? क्या कुछ अधिकारियों को नाप दिया जाएगा? क्या कुछ वहाँ पर जो लोकल जो है और जो निचले स्तर के जो कर्मचारी होते हैं उनको नाप दिया जाएगा? किस पर गाज गिरेगी साहब? थोड़ा तो इशारा करते आप। यहाँ पर तो आपने जो बात कही उसके बाद में देखिए यहाँ पर लगता है कि इनको जो है साफ संदेश ये मिल गया है मोदी जी की तरफ से, और ये कह रहे हैं सियासत करने का वक्त नहीं है। इनको पता चल गया साहब। लेकिन ये ट्रैक रिकॉर्ड देश के लिए कितना अच्छा है, ये ट्रैक रिकॉर्ड देश के संविधान के लिए कितना अच्छा है, देश के लोकतंत्र के लिए कितना अच्छा है। अब मैं आपको थोड़ा सा सुनाता हूँ विस्तार से, जब नरेंद्र मोदी साहब को जो है वो राजधर्म सिखाया गया था। ये देखिए आप, नरेंद्र मोदी साहब को जब राजधर्म सिखाया गया उस वक्त राजदंड वगैरह की जरूरत नहीं थी, बगैर राजदंड के ही जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने जो है राजधर्म सिखाया था। क्या कहा था सुनिए जरा, मैं थोड़ा बड़ा करके आपको सुनाता हूं। ये सुनने वाली बात है। और क्या लोग उम्मीद नहीं कर रहे होंगे? भाजपा के लोग बताइए, भाजपा के लोग उम्मीद नहीं कर रहे होंगे? क्या कहा था उस वक्त में अटल बिहारी वाजपेयी ने? उस वक्त में कहा था, उनसे सवाल पूछा गया था कि क्या आप मुख्यमंत्री के लिए आप क्या कहेंगे? उन्होंने कहा मुख्यमंत्री के लिए, अटल बिहारी वाजपेयी के शब्द है ये यहाँ से, मुख्यमंत्री के लिए मेरा सिर्फ एक संदेश है कि वह राजधर्म का पालन करे। यह गोधरा के बाद में कहा गया था, राजधर्म, दोबारा जोर देकर के कहा। यह शब्द काफी सार्थक है, मैं उसी का पालन कर रहा हूँ और पालन करने का प्रयास, उसी का पालन कर रहा हूँ और पालन करने का प्रयास भी कर रहा हूँ। राजा के लिए, शासक के लिए प्रजा प्रजा में भेद नहीं हो सकता है। यह बहुत एकदम से जो है वो अटल बिहारी वाजपेयी की पहचान बन गई थी ये लाइन।
राजा के लिए, शासक के लिए प्रजा प्रजा में भेद नहीं हो सकता है, न जन्म के आधार पर, न जाति के आधार पर, न धर्म के आधार पर, न संप्रदाय के आधार पर। यह लाइन बन गई थी, उनकी पहचान बन गई थी कि कम से कम जो है अटल बिहारी वाजपेयी का भी एक लाइन है उनकी, बाबरी के टाइम पर अटल बिहारी वाजपेयी का एक भाषण था और उन्होंने कहा था कुछ नया बनाने के लिए जमीन समतल होनी चाहिए। जब बाबरी की ढाया गया उससे पहले के टाइम का उनका भाषण है वो। खैर, लेकिन जब गोधरा हुआ, जब एक पोजीशन पर थे वो, देखिए मैं यहां पर कुछ भी बोल दूं, आप वहां पर कुछ भी बोल दें, लेकिन जब एक पोजीशन के ऊपर हम बैठते हैं, अब मैं भी जब यहां पर एक खबर बोल रहा हूं तो एक दायरे में रह करके मैं काम करता हूं, ठीक है, मैं जब खबर नहीं बोलता हूं तो अलग तरीके से बात करता हूं। खैर, अब देखिए जब ये यहां पर जो है बातें क्या, क्या कही गई, जब वाजपेयी राजधर्म का संदेश दे रहे थे तब उनके बगल में तत्कालीन मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी भी बैठे थे। बीच में ही नरेंद्र मोदी ने कहा, हम भी वही कर रहे हैं साहेब। इसके बाद वाजपेयी जी ने आगे कहा कि मुझे विश्वास है कि नरेंद्र भाई यही कर रहे हैं। तो देखिए, इतने सख्त शब्दों के अंदर जो है वो अपने मुख्यमंत्री, ये वो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसकी जो है वो बातें हैं जो मैंने आपको बताई है। अटल बिहारी वाजपेयी साहब कहते हैं कि प्रजा प्रजा में शासक भेद नहीं कर सकता है। क्या यहां पर इतने लोगों की मौत के बाद में एक ऐसी बात कही जानी चाहिए थी ना अटल आज जो है वो नरेंद्र मोदी की तरफ से, जिसको लोग याद करते, सालों तक याद करते, लेकिन बस सख्त कार्रवाई और ये बहुत एक नॉर्मल सा जो है ये स्टेटमेंट लगती है। ऐसा लगता है कि हाँ ठीक है, किसी से बस बुलवा दिया गया कि हाँ ठीक है। एक ऐसा दिखता ही नहीं है स्टेटमेंट के अंदर कुछ है इसमें, इस बार कुछ होगा, कुछ दिखाई नहीं दे रहा, मुझे नहीं दिखाई दे रहा। आप बताइए, आपको दिखाई दे रहा है क्या? क्या वाकई आपको लग रहा है कि राजधर्म जो है इसमें दिखाई देता कहीं पर? और कांग्रेस ने जो विपक्ष के लिए, जो विपक्ष में रहते हुए जो बातें कही है, क्या आपको लगता है कि कम से कम कांग्रेस ने जो है विपक्ष का धर्म इस लिहाज से जरूर यहां पर निभाया, अपने प्रवक्ताओं को हटा दिया और यहां पर जो बात कही है मल्लिकार्जुन खड़गे ने, तो दोनों बातों पर किसका राजधर्म किसका राजदंड और ये तस्वीरें, क्या सोचते हैं आप? नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को शेयर करिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए Online News India को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में जो बेल आइकन है घंटी उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। धन्यवाद।
इस खबर को अभी लाइक करें, शेयर करें, अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर।